तो स्वागत है आप सभी का Sunday talk के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज है संडे और संडे के दिन आज के इस वीडियो में हम लोग ढेर सारी बातें करेंगे इस Sunday talk में। जो आप लोगों के सवाल पूछे गए इस वीक में, जितने भी सवाल इस हमारे कमेंट बॉक्स में आए हैं आप सभी लोगों की तरफ से, उन सभी सवालों का जवाब आज के इस Sunday talk के वीडियो में देने वाली हूँ। तो आज तो मैं एकदम बिल्कुल एक्साइटेड हूँ क्योंकि बहुत ही ज़बरदस्त सवाल आप लोगों की तरफ से पूछे गए हैं, ठीक है ना। तो आप लोग भी एकदम एक्साइटेड हो जाइए जवाब सुनने के लिए, ठीक है। और वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक देखिएगा क्योंकि बहुत सारे सवाल हैं यहाँ पर और काफ़ी इंटरेस्टिंग सवाल है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और आप लोग स्टार्टिंग में ही वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। It means वो लोग भी अगर इस तरह के सवालों का जवाब जानना चाहते हो तो उनको भी सवालों का जवाब मिल जाए, ठीक है। और प्लस वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर कर दिया करें, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला सवाल पूछा गया है कि एग्ज़ाम में उर्दू कॉपी के पीछे से लिखे या आगे से। ये तो ऑब्वियसली बात है ना, पीछे से ही लिखना है आप लोगों को। उर्दू जब हम लोग लिखते हैं तो दाएं से बाएं की तरफ लिखते हैं ना, भले ही हम लोग हिंदी बाएं से दाएं लिखते हैं लेकिन उर्दू दाएं से बाएं लिखा जाता है, आप सभी लोग जानते हैं। तो वही बात है, एग्ज़ाम में उर्दू जो है ना कॉपी के पीछे से लिखना है। एक बार फिर से सुन लीजिए, एग्ज़ाम में जब आप लोगों का उर्दू का पेपर होगा, उर्दू का एग्ज़ाम होगा, उस दिन आप लोगों को उर्दू जो है कॉपी के पीछे से लिखना है। एक बार मैं आप लोगों को डेमो भी दिखा देती हूँ, रुक जाइए। जैसे कि मान लीजिए ये आप लोगों का आंसर शीट है, ठीक है। जो कॉपी आप लोगों को आंसर लिखने के लिए मिलता है उसको हम लोग आंसर शीट कहते हैं। तो कुछ देर के लिए आप लोग इसे आंसर शीट मान लीजिए, ठीक है। ये आप लोगों का आंसर शीट हो गया और आंसर शीट का ये फ्रंट पेज जहाँ पर आप लोग का फोटो चिपका रहता है, नाम वगैरह लिखा रहता है और आप लोग रोल कोड, रोल नंबर वगैरह भरते हैं, ठीक है। तो ये मान लीजिए फ्रंट पेज है। तो नॉर्मली हिंदी या फिर इंग्लिश का एग्जाम होता है तो आप लोग क्या करते हैं, ये फ्रंट पेज होता है, रोल कोड, रोल नंबर वगैरह भरते हैं और एक पन्ना इस तरह पलट कर और यहाँ से आंसर लिखना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। लेकिन जब उर्दू का जिस दिन आप लोग का एग्जाम होगा ना, उस दिन इसी तरीके से आप लोग का आंसर शीट मिलेगा, फ्रंट पेज उसी तरह से रहेगा, यानी कि फोटो वगैरह चिपका रहेगा और नाम वगैरह लिखा रहेगा और आप लोग को रोल कोड, रोल नंबर वगैरह जो भी भरना है आप लोग भर दीजिएगा। लेकिन लिखने की शुरुआत उर्दू के एग्ज़ाम के दिन उर्दू लिखने की शुरुआत, यानी कि उर्दू में जब आप लोग आंसर लिखेंगे तो आप लोगों को पीछे से लिखना होगा, यानी कि ये हो गया फ्रंट पेज। अब इसको इस तरह पलट दीजिए, पीछे चले जाइए और पीछे एक पन्ना इस तरह छोड़कर, एक पेज छोड़कर और यहाँ से आप लोगों को आंसर लिखना है। ध्यान से एक बार फिर से सुन लीजिए, आप लोग नॉर्मली हिंदी और इंग्लिश का एग्जाम देते हैं तो ये होता है फ्रंट पेज। मान लीजिए फ्रंट पेज है और यहाँ पर रोल कोड, रोल नंबर वगैरह जो भी भरना रहता है आप लोग भर देते हैं और एक पेज इस तरह छोड़कर और यहाँ से आंसर लिखना स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन आप लोगों को क्या करना है, जब जिस दिन आप लोग का उर्दू का एग्जाम होगा उस दिन जिस तरह आप लोग roll code, roll number roll number वगैरह फ्रंट पेज पर भरते हैं, भर दीजिए और फिर आप लोग को पीछे चले जाना है, ठीक है। पीछे जाने के बाद यानी कि इस तरह पलट देना है और पीछे जाने के बाद एक पन्ना इस तरह छोड़कर यहाँ से आप लोगों को आंसर लिखना है, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और वैसे भी आप लोगों को, आप लोगों के उर्दू के एग्ज़ाम के एक हफ़्ता पहले ही मैं आप लोगों को स्पेशली एक वीडियो बनाकर बता दूंगी कि उर्दू में मतलब उर्दू एग्ज़ाम में उर्दू के पेपर को कैसे लिखा जाता है, ये आप लोग को बता दिया जाएगा, टेंशन ना लें। जिस दिन आप लोग का उर्दू का एग्ज़ाम है ना, उसे एक हफ्ता पहले आप लोग को बता दिया जाएगा, ठीक है। तो इसमें आप लोग को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, कैसे फोर फोल्ड किया जाता है, किस तरह से आंसर लिखा जाता है, ठीक है। ये हर एक चीज़ मैं आप लोग को बता दूंगी, आप लोग टेंशन फ्री रहे। जब तक मैं हूँ ना, उर्दू में एक परसेंट भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, दूसरा सवाल देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन आप सभी लोगों की तरफ से पूछा गया है कि मैम उर्दू एग्ज़ाम के दिन साइन भी उर्दू में ही करें या फिर हिंदी में या फिर इंग्लिश में। बहुत ही अच्छा सवाल आप सभी लोगों ने पूछा है और इसका जवाब भी एकदम बढ़िया ढंग से मैं देना चाहती हूँ। देखिए, जहाँ तक बात है साइन की, तो साइन आप लोग उर्दू में भी कर सकते हैं, हिंदी में भी कर सकते हैं और इंग्लिश में भी कर सकते हैं, ये मैटर नहीं करता है। क्योंकि जब आप लोग का फॉर्म भरवाया जाता है ना, जब आप लोग फॉर्म भरते हैं तो उस वक्त दोनों लैंग्वेज, हिंदी और इंग्लिश दोनों में आप लोग साइन करते हैं, यानी कि दोनों लैंग्वेज में साइन करवा लिया जाता है, ठीक है। तो इस वजह से आप लोगों का जो मन, मतलब आप लोगों का उर्दू का एग्ज़ाम है तो उर्दू में भी साइन कर सकते हैं, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी, आप लोगों का मन है। या फिर जिस तरह आप लोग एडमिट कार्ड पर साइन किए उस तरह से कर दीजिए, ठीक है। तो I hope आप लोगों को आंसर मिल गया होगा। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। कितना चैप्टर पढ़ना है जिससे रिजल्ट हो जाए, यानी कि हम कितना चैप्टर पढ़े जिससे हमारा रिजल्ट हो जाए। देखिए, यहाँ पर ये जो सवाल पूछने का तरीका है वो मुझे थोड़ा सही नहीं लग रहा है, क्योंकि अगर आप लोग हमसे पूछेंगे कि मैम हम कितना चैप्टर पढ़ लें जिससे हमारा रिजल्ट हो जाए, तो मैं आप सभी लोगों से तो यही कहूँगी कि सारा चैप्टर पढ़ लीजिए, आप लोगों का रिजल्ट हो जाएगा। तो मैं आप सभी लोगों की भावनाओं को समझती हूँ, आप लोग यही पूछना चाहते हैं ना, बस ज़रा इसको मैं सुधार कर बोल दे रही हूँ। आप सभी लोगों के पूछने का मतलब ये है कि हम कौन कौन से ये इंपॉर्टेंट चैप्टर पढ़ लें जिससे हमारा रिजल्ट हो जाए, क्योंकि एग्ज़ाम काफ़ी नज़दीक है, तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए जो इंपॉर्टेंट चैप्टर है वो बता दीजिए जिसको हम पढ़ लें और हमारा रिजल्ट हो जाए। तो क्वेश्चन ये था, ये है। तो देखिए, मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के बुक में जितने भी चैप्टर हैं ना, सभी चैप्टर से आप लोग के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक भी क्वेश्चन छोड़ा नहीं जाता है, सभी चैप्टर से उठाया जाता है। लेकिन इसमें भी बात करें जो इंपॉर्टेंट चैप्टर, तो मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि एक बाग़ व बहार जो कि मीर अमन दहलवी द्वारा लिखा गया है वो इम्पॉर्टेंट है, मतलब उससे ज़्यादातर क्वेश्चन उठाए जाते हैं। उसके बाद से बात करें तो गज़ल में मिर्ज़ा गालिब, यगाना चंगेज़ी और खलीलुर रहमान आज़मी, ये तीनों लोगों का गज़ल ज़रूर पढ़िएगा, टोटल छः गज़ल हैं, ठीक है। उसके अलावा नज़्म में मेरा सफ़र नज़्म, गुफ्तगू नज़्म, ठीक है, और जितना भी है खड़ा डिनर वगैरह, नज़्म में चार पांच नज़्म है जो कि इंपॉर्टेंट है, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई, मेरा सफ़र गुफ्तगू हो गया, ठीक है, और उसके बाद से खड़ा डिनर हो गया, योजीनो मंताले का लिखा हुआ जो नज़्म है हम नहीं जानते, वो भी आप लोग उस पर भी कमांड कर लीजिए। अफसाना की बात कर ले तो भूले बिसरे गीत हो गया, ठीक है, प्रॉमिस नाम का अफसाना हो गया, ठीक है। ये जितने भी चैप्टर मैं आप लोग को बता रही हूँ ये हर एक चैप्टर से सवाल पूछे जाते हैं और ज़्यादातर ही उठाए जाते हैं। टोबा टेक सिंह हो गया चैप्टर, उससे भी पूछा जाता है। और इधर बात करें खुद नविश्त जो है मैं यूनिवर्सिटी में एहसान दानिश द्वारा लिखा गया है, वो भी कमांड कर लीजिएगा। उसके अलावा बात करें मिर्ज़ा रजब अली बेग सुरूर का जो एक दास्तान है वो भी पढ़िएगा, ज़रूर पढ़िएगा। मिर्ज़ा रजब अली बेग सुरूर का जो फ़साना अजायब दास्तान है, फ़साना अजायब चैप्टर का नाम है, वो पढ़ लीजिएगा। उसके अलावा बहुत सारे आप यूँ कह सकते हैं, एक और चीज़ मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ, नीचे ख़ुतूत भी है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का ख़ुतूत, जी हाँ, गुबार खातिर से तीन ख़ुतूत चैप्टर का नाम है। तो वो तीनों ख़ुतूत से जितना भी क्वेश्चन बन सकते हैं, जो कि मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, तो आप लोग पढ़ लीजिएगा। वैसे तो अभी समय नहीं है चैप्टर पढ़ने का, लेकिन अगर आप लोग पढ़ना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। सभी वीडियो का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, यहाँ तक कि प्लेलिस्ट का भी लिंक डाल दिया गया है। आप लोग लिंक पर क्लिक करेंगे प्रत्येक वीडियो मिल जाएगा। अगर आप लोग पढ़ना चाहें तो पढ़ लीजिए। लेकिन मैं आप सभी लोगों से ये कहना चाहती हूँ कि हर एक चैप्टर का मैं वी वी आई यानी कि very very important subjective question करा रही हूँ, तो उसको ज़रूर करें। अगर आप लोग देखिए इतना कम समय है, अगर आप लोग चैप्टर कंप्लीट करना करना चाहेंगे तो करिए, मैं रोकूंगी नहीं, ठीक है। लेकिन मैं ये कहना चाहती हूँ कि जितना भी मैं वीवीआई सब्जेक्टिव क्वेश्चन करा रही हूँ वो हर एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन कीजिए। अगर आप लोग चैप्टर नहीं भी पढ़ते हैं और हर एक चैप्टर का जो मैं वीवीआई सब्जेक्टिव क्वेश्चन करा रही हूँ उसको कर लेते हैं तो एक भी क्वेश्चन आप लोग का छूटेगा नहीं। एक वीडियो में दस चैप्टर का सब्जेक्टिव क्वेश्चन करा रही हूँ, फिर मतलब टोटल चालीस चैप्टर है ना आप लोग के ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के बुक में, तो एक वीडियो में दस चैप्टर, फिर एक वीडियो में अगले दस चैप्टर, चार वीडियो में चालीस चैप्टर का मस्ट वीवीआई सब्जेक्टिव क्वेश्चन करा रही हूँ मैं, तो आप लोग उसको ज़रूर कीजिएगा। हर एक चैप्टर का एक एकदम एक एनालिसिस करके सब्जेक्टिव क्वेश्चन तैयार किया गया है, कौन कौन से चैप्टर से ज़्यादातर आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए सब्जेक्टिव क्वेश्चन तैयार किया गया है, वो मैं आप लोगों को करा रही हूँ। तो अगर उसको कर लेते हैं तो फिर आप लोगों को क्वेश्चन आंसर को लेकर टेंशन फ्री हो जाना है, यानी कि आप लोग का एक भी क्वेश्चन छूटेगा नहीं फाइनल एग्जाम में। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल पूछा गया है आप सभी लोगों की तरफ से कि मैम आप क्वेश्चन आंसर करवा दीजिए। तो जी हाँ, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई, बहुत सारे लोग हैं जिन तक नोटिफिकेशन नहीं पहुंचा है, हो सकता है कि वो लोग हमारे वीडियोज़ को देखे होंगे और चैनल को सब्सक्राइब कर रखे होंगे, लेकिन नोटिफिकेशन बेल को ऑन नहीं किया होगा, तो इस वजह से नोटिफिकेशन नहीं गया होगा। तो आप सभी लोगों को मैं बता देना चाहती हूँ कि मैं क्वेश्चन आंसर करवा रही हूँ, VVI subjective question with answer, हर एक चैप्टर का, दस चैप्टर का एक वीडियो में, दस चैप्टर का, दस दस चैप्टर का मैं आप लोगों को करा रही हूँ। तो अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर देखें जाकर, इसका भी लिंक देखिए, सभी वीडियोस का लिंक और प्लेलिस्ट का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। देखिए ट्वेल्थ क्लास के उर्दू से रिलेटेड ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव जो कुछ भी है, हर एक वीडियो आप लोगों को एक ही प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, जिसका नाम है class twelfth Urdu new session 2023-24, और जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। प्लेलिस्ट का नाम क्या है, ध्यान से सुन लीजिए, class twelfth Urdu new session 2023-24।
इसी प्लेलिस्ट को खोलेंगे ना तो आप लोगों को प्रत्येक वीडियो वहाँ पर मिल जाएगा। हर एक चैप्टर जो मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ वहाँ पर मिल जाएगा। प्रत्येक हर एक चैप्टर का वीडियो, यहाँ तक कि हर एक चैप्टर का जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई हूँ उसी प्लेलिस्ट में मिल जाएगा और हर एक चैप्टर का जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई हूँ वो भी आप लोगों को वहीं पर मिल जाएगा। और जो अभी मैं दस दस चैप्टर का भी, भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन करा रही हूँ उसी में मिलेगा। उस प्लेलिस्ट पर, उस प्लेलिस्ट के लिंक पर क्लिक करेंगे ना तो हो सकता है आप लोगों को ऊपर ना दिखाई दे, स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे ना तो नीचे आप लोगों को मिलेगा, क्योंकि जितना भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड होता है वो नीचे चला जाता है। तो आप लोग स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो नीचे आप लोगों को मिल, मिल जाएगा। हर एक वीडियो उसी प्लेलिस्ट में है। क्लास ट्वेल्थ के उर्दू से रिलेटेड ऑब्जेक्टिव हो, सब्जेक्टिव हो, वी सब्जेक्टिव जो करा रही हूँ, हर एक video class twelfth Urdu new session 2023-24 के नाम से प्लेलिस्ट है, उसी में मिल जाएगा, जिसका लिंक इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल पूछा गया है कि इंपॉर्टेंट मजमून बता दीजिए। मजमून लिखने के लिए आप लोगों के एग्जाम में आठ नंबर का आता है। जी हाँ, पाँच नंबर का नहीं आता है, आठ नंबर का आता है। और मजमून लिखने का क्या ट्रिक है, ट्रिक भी मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। अगर आप लोगों ने वो भी वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर देखें। इस वीडियो के, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का भी लिंक मैं डाल दी हूँ। अगर आप लोगों को मजमून लिखना नहीं आता है तो उस वीडियो को देखकर आसानी से सीख सकते हैं। एकदम ज़बरदस्त ट्रिक मैं आप लोगों को उर्दू में मजमून लिखने का बताई हूँ, आप लोग ज़रूर उस वीडियो को देखें। अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन कौन सा है जिस पर मजमून लिखने के लिए आप लोग के एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो देखिए, सबसे पहली बात तो मैं कहूँगी कि कोई ना कोई त्यौहार पर, फेस्टिवल पर तो ज़रूर आएगा मजमून लिखने के लिए। चाहे देखिए आप लोग के एग्ज़ाम के जस्ट बाद क्या आने वाला है, रमज़ान स्टार्ट होने वाला है, उसके बाद ईद है, तो हो सकता है कि आप लोगों के एग्ज़ाम में ईद पर पूछे या फिर रमज़ान पर पूछे, मुहर्रम पर भी पूछ सकता है। कोई भी एक त्यौहार में से ज़रूर आएगा। त्यौहार में से किसी एक त्यौहार पर मजमून लिखने के लिए पक्का है कि आएगा। चाहे वो रमज़ान पर भी पूछ सकता है, ईद पर भी मजमून लिखने के लिए आ सकता है, मुहर्रम पर भी आ सकता है, बकरीद पर भी आ सकता है, शब कदर पर भी आ सकता है। तो त्यौहार में से कोई एक त्यौहार पर पक्का है कि आएगा मजमून लिखने के लिए। उसके अलावा बात करते हैं कि और कोई दूसरा टॉपिक क्या हो सकता है। दूसरा टॉपिक मेरा बिहार पर आ सकता है, हमारा बिहार, ठीक है, हमारा बिहार ये टॉपिक आ सकता है, हमारा बिहार, इस पर मजमून लिखने के लिए बोल सकता है। इसके अलावा ग्लोबल वार्मिंग पर भी आ सकता है। ग्लोबल वार्मिंग आप लोग जानते होंगे, पृथ्वी के टेम्परेचर में जो लगातार बढ़ंती हो रही है उसको कहते हैं ग्लोबल वार्मिंग। तो ग्लोबल वार्मिंग पर आ सकता है मजमून लिखने के लिए। इसके अलावा इलेक्शन पर भी आ सकता है, क्योंकि आप लोग के एग्जाम के बाद इलेक्शन है, ठीक है, तो इलेक्शन भी इस साल है तो इलेक्शन पर भी आ सकता है। इसके अलावा बात करें और कौन कौन से टॉपिक, कोविड नाइन्टीन बीमारी पर भी आ सकता है मजमून लिखने के लिए। तो जितना भी ये टॉपिक मैं आप लोग को बता रही हूँ इसको लिख लीजिए और इस पर मजमून लिखकर प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है। इसके अलावा मौसम में कोई एक मौसम पर आएगा, गर्मी का मौसम, सर्दी का मौसम या फिर बरसात का मौसम, तो मौसम में से किसी एक पर आ सकता है, ठीक है ना। तो जितना भी टॉपिक बताइए ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप लोगों के एग्जाम में इस पर मजमून लिखने के लिए पूछे जा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए, हमें लिखना नहीं आता पर पढ़ने आता है, क्या करें। तो ये बहुत ही कॉमन सी प्रॉब्लम है और बहुत ही ट्रेंडिंग प्रॉब्लम जो सभी लोगों के साथ देखने को मिलता है।
मतलब जितने भी लोग हैं ना, उनके साथ यही प्रॉब्लम होता है कि मुझे पढ़ने तो आता है लेकिन लिखने नहीं आता है, तो क्या करें। तो सिंपल सा मैं आप लोग को ऑलरेडी एक एक सीरीज़ चलाई थी Urdu for beginners. Urdu for beginners यानी कि जिनको उर्दू बिल्कुल भी नहीं आता है, जो उर्दू में बिगनर्स हैं, उर्दू पढ़ने लिखने नहीं आता है, उनके लिए मैं एक सीरीज़ चलाई थी उर्दू फॉर बिगनर्स के नाम से। वहाँ पर आप लोगों को चालीस वीडियो मिलेगा। आप लोग यूट्यूब पर नॉर्मली सर्च भी करेंगे ना उर्दू फॉर बिगनर्स, या फिर आप लोग इसी चैनल के प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में चले जाएंगे, उर्दू फॉर बिगनर्स का प्लेलिस्ट आप लोग को दिख जाएगा। तो आप लोग प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे ना तो वहाँ पर चालीस वीडियो है, मात्र चालीस वीडियो। और मात्र चालीस वीडियो देखकर आप लोग उर्दू में पढ़ना लिखना, यहाँ तक कि दूसरों को पढ़ाना लिखाना भी सिखा सकते हैं। इतना ज़बरदस्त तरीके से मैं वहाँ पर आप लोगों को उर्दू में पढ़ना लिखना बताई हूँ ना। अगर आप लोग पढ़ना नहीं जानते हैं तो पढ़ना सीख जाएंगे, लिखना नहीं जानते हैं तो लिखना सीख जाएंगे, ठीक है। पढ़ना लिखना सब कुछ सीख सकते हैं, ठीक है ना। तो मैं आप लोगों से कहूँगी कि उर्दू फॉर बिगनर्स का वो प्लेलिस्ट देखिए और चालीस का चालीस वीडियो वहाँ पर है। हर एक वीडियो ज़्यादा समय नहीं लगेगा, अभी आप लोग के पास समय है, एग्ज़ाम में भी टाइम है। अगर आप लोग को लिखने नहीं आता है तो उस चालीस वीडियो को देख लीजिए और लिखना तुरंत सीख लीजिए। और सबसे बड़ी बात है प्रैक्टिस, प्रैक्टिस लिख कर ज़रूर कीजिए, ठीक है ना। अगर उर्दू फॉर बिगनर्स के उन चालीस वीडियोज़ को आप लोग देख लेते हैं तो मैं पूरे विश्वास के साथ कह रही हूँ कि आप लोग उर्दू पढ़ना क्या, दूसरों को पढ़ाना भी सीख जाएंगे, ठीक है। तो वहाँ पर आप लोग चालीस चालीस के चालीस वीडियो को देखिए और वहाँ पर आप लोग आसानी से उर्दू में पढ़ना लिखना आसानी से सीख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि अगर हम पहले क्वेश्चन लिखने के बाद उसका आंसर पढ़ते हैं तो कोई दिक्कत तो नहीं है? यानी कि पहले हम क्वेश्चन लिख देते हैं उसके बाद उसका आंसर लिखते हैं तो कोई दिक्कत तो नहीं है। अच्छा, ये पूछा जा रहा है। तो देखिए, इस पर मैं कहना चाहती हूँ कि मात्र आप लोगों को तीन घंटा पंद्रह मिनट मिलता है, पंद्रह मिनट जो क्वेश्चन पढ़ने के लिए मिलता है, ठीक है, और सोचने के लिए कि आप उसका आंसर जानते हैं कि नहीं और कौन-कौन से क्वेश्चन का आंसर आप लोग जानते हैं, ठीक है। तो अगर आप पहले क्वेश्चन लिखते हैं उसके बाद से उसका आंसर लिखते हैं तो आप खुद सोचिए क्वेश्चन लिखने में समय लगेगा, समय वेस्ट होगा, फिर उसका आंसर लिखेंगे, और प्लस जब अगर आप लोग क्वेश्चन लिख देते हैं तो उस हिसाब से आप लोगों का आंसर चेक होता है। मतलब डायरेक्ट आप तो क्वेश्चन लिख दिए, अब क्वेश्चन लिख दिए हैं तो अब उसी का आप अब डायरेक्ट परफेक्टली आप लोगों का आंसर चेक होगा, एकदम सही तरीके से आंसर चेक होता है। तो मैं आप सभी लोगों से कहना चाहूँगी कि आप लोग आंसर लिखें, सिर्फ क्वेश्चन ना लिखें। आप लोग सिर्फ इतना लिख सकते हैं क्वेश्चन नंबर वन का आंसर, आप लोग क्वेश्चन ना लिखें, सवाल ना लिखें, क्योंकि सवाल तो क्वेश्चन पेपर पर ऑलरेडी लिखा रहता है ना। तो आप लोग सवाल को पढ़ लें और डायरेक्ट आंसर शीट में आंसर लिखें। क्वेश्चन नंबर वन जितना भी, मान लीजिए आप लोग दो नंबर क्वेश्चन का आंसर लिखना है तो क्वेश्चन नंबर टू और फिर आंसर, क्वेश्चन नंबर दो का आंसर, ठीक है, डायरेक्ट आंसर लिखें। इस तरह अगर आप लोग मतलब क्वेश्चन नहीं लिखेंगे तो आप यूँ कह सकते हैं कि उतना परफेक्टली आप लोग का कॉपी जाँच नहीं होगा। इस तरह आप लोग को एक्स्ट्रा दो तीन नंबर मिल जाएगा और प्लस आप लोगों के समय की भी बचत होगी। जो आप लोग क्वेश्चन लिखने में समय वेस्ट करेंगे वो आप लोग आंसर लिखने में समय लगा देंगे तो कितना बेहतर होगा, ठीक है। तो मैं आप लोगों से कहूँगी कि आप लोग क्वेश्चन ना लिखें, आप लोग डायरेक्ट आंसर लिखें। जित-, जितने भी क्वेश्चन नंबर का आंसर आप लोग को लिखना है तो उतना क्वेश्चन नंबर डाल दें और उसका आंसर डायरेक्ट लिखें, ठीक है। अगला और आखिरी सवाल है कि मैम हिंदी का वीवीआई ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव एग्जाम के एक दिन पहले करवा दीजिएगा ज़रूर। एग्जाम के एक दिन पहले क्यों? मैं आप लोगों के एग्जाम के एक हफ्ता पहले ही करवा दूंगी, आप लोग टेंशन ना लें, क्योंकि एग्जाम के एक दिन पहले आप लोग के पास इतना समय रहेगा कि आप हर एक चैप्टर के वीवीआई ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव को अपने माइंड में ठूस पाए, हर एक ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव को अपने माइंड में बिठा पाए। तो इस वजह से इस बात को ध्यान में रखते हुए आप लोग के एग्जाम के एक हफ्ता पहले ही ये सब कुछ करवा दिया जाएगा। एक ही क्लास में पूरा वीवीआई ऑब्जेक्टिव कंप्लीट, एक ही क्लास में पूरा वीवीआई सब्जेक्टिव कंप्लीट, यानी कि महामैराथन के ज़रिए आप लोगों को हर एक चीज़ कंप्लीट करवा दिया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग टेंशन ना लें। तो फाइनली यहाँ पर आप लोग के सभी सवालों का जवाब मैं दे चुकी हूँ और चलिए तो फिर आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। I hope सभी सवालों का जवाब मिल गया होगा। अब अगर आप लोग को और भी कुछ पूछना है तो आप लोग नीचे कमेंट में जो भी आप लोगों को क्वेश्चन पूछना है आप लोग क्वेश्चन पूछ लीजिएगा। तो अगले हम लोग संडे के दिन यानी कि अगले Sunday talk में उन सभी सवालों का जवाब मैं दे दूंगी। तो जो भी आप पूछना चाहते हैं कमेंट में पूछ लीजिए, ठीक है। आज के इस वीडियो में आप सभी लोगों के सवालों का जवाब मिला। कैसा लगा आज का वीडियो, कैसा रहा आप लोग कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं और प्लस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया है और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक तो बनता है फटाफट, और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।